दोस्तो अगर अभी तक आपने जीटिये फाइफ हॉलर इस्टोरी पार्ट वन नहीं देखा तो सबसे पहले जाके उसे देख लीजिए वरना ये वीडियो आपको बिल्कुल भी समझ में नहीं आएगी पिछली वीडियो में हमने देखा था सिंचैन लावा गौड लिक्विड को लेकर गलती से पानी से भरी बाल्टी में गिर गया जिससे लावा गौड लिक्विड का सर सिंचैन पे भी हो गया और सिंचैन भी आधा लावा गौड बन गया फ्रेंकलिन को कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि अब क्या करें तभी उसी बाल्टी में से फिर धुआ निकलना सुरू हो गया और इस बार बाल्टी से असली लावा गौट बहार आया पर तब तक फ्रेंकलिन और सिंचैन गेट के पीछे चिप गय थे जिससे उनकी जान बच गई पर तभी लावा गौट की नजर फ्रेंकलिन पर पड़ गई जिससे लावा गौट उनके पास जाने लगा लावा गौट को अपने पास आते देख ये दोनों भागने लगते हैं जब लावा गौड की नजर सिंचैन पे जाती है तो लावा गौड समझता है वो उनकी ही प्रजाती का है और फिर लावा गौड सिंचैन को चिला कर वहीं रुकने को कहता है लावा गौड की बात सुनकर सिंचैन वहीं रुक जाता है और लावा गौड सिंचैन के पास जाने लगता है और अब आगे की श्टोरी देखते हैं जब लावा गौड सिंचैन से मिलने उपर जाही रहा था तब ही उसे कुछ ऐसा दिखा जिसे लावा गौड वहीं रुग गया और पीछे अटने लगा लावा गौड ने जैसे ही अपना पहला कदम पीछे अटाया लावा गौड का पैर फिरी से फिसला और लावा गौड नीचे जागिरा पर लावा गौड ने ऐसी क्या चीज देख ली जिससे लावा गौड को पीछे अटा पड़ा अरे नहीं ये तो आइस गॉड है एक मुसीबत कम थे क्या जो दूसरी आ गई अरे तुम का न तुम तो उसके भाई लगते हो हाँ मैं उसका भाई हूँ पर मैं तुम्हें कोई नुकसान नहीं पोचाऊंगा क्योंकि मेरी दूसमनी उससे है ना के तुमसे तुम्हें कैसी पिते चला हम यहां है एक बात कान खुल कर सुन लो मैं तुम्हारी मदद करने नहीं आया मैं मोके का फाइदा उठाने आया हूँ ताकि मैं उस गंदे लावा गौड को मार सकूँ बाते चोड़ो वो देखो लावा गौड उठ रहा है अगर यह एक बार उड़ गया तो हमें बहुत मारेगा अगर तुम्हें अपनी जान बचानी है तो मेरे पीजे बाहर चलो हो सिंचन चल बाहर चलते हैं देख लावा गौड पहले से ही बहुत गुस्ता है और उठ रहा है अगर हम यहां से बाहर नहीं गए तो हमारी मौध हमारा इंतजार कर रही है जल्दी करो आइस गौड की बात सुनकर वो दोनों आइस गौड के पीछे पीछे बाहर भागने के लिए जाने लगते हैं इधर लावा गौड उठ जाता है उन्हें भागता देख वो भी उनके पीछे उन्हें पकड़ने के लिए भागने लगा इधर ये तिनों गेट के पास आकर गेट खोल के लैप के बाहर आजाते हैं झाल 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 पाहर आते ही लावा गौड ने इन तीनों से कहा अब पताओ कहा जाना है फ्रैंकलिन आइस गौड से कहता है क्यों ने गुली बुली के पास चले वो हमारी मदा जरूर करेंगे उनके बहादुरी के खिसे बहुत सुड़े हैं अरे हां गुली बुली मैंने भी उनके बहादुर के खिसे बहुत सुने हैं हाँ, मैंने भी उनके बहुत दूर के किसे बहुत सुने, चलो चलो उनके पास ही चलते हैं हाँ, चलो चलो, चल्दी चलो फ्रेंकलिन की बात सुनकर ये तीनों गुली बुली के पास जाने लगे इधर गुली बुली आराम से लेटे हुए हैं तब ही फ्रेंकलिन सिंचैन आइस गुली बुली के घर के पास पहुचते हैं अरे ये दो कद्दू यहां क्या कर रहे हैं, गुली बुली कहा हैं अरे हाँ सिंचैन, चलो उनसे ही पूछ लेते हैं हाँ, हाँ, चलो, चलो एड्रेस तो यही था, गुली बुली कही दिखाई नहीं दे रहे अरे भाई सब यहां के गुली बुली रहते हैं क्या रहते तो हैं लेकिन क्या काम है उनसे ओ जरा मदर चाहिए थी एक लावा गॉड करके मौंश्टर है वो हमारे पीछे पढ़ गया है अरे यह सब बाते छोड़िये जंदी बताईए यह गुली बुली रहते तो यहीं है ले प्लीज हमारी मदद करो अरे बाते करना छोड़ो और जंदी बताओ गुली बुली कहा है अरे एक बात नहीं समझ में आती हमें हैं गुली बुली अरे नहीं ऐसा कैसे हो सकता है हो सकता है बस मान लो है तो है अरे वो नीला पत्थर कौन है नीला पत्थर किसको बोरा बे पुप हो जा तुम दोनों और मेरी बाद ध्यान जिसनों गुली बुली हमारे पीछे एक लावा गॉट पड़ा है जो इस आइस गॉट का भाई है और हां उसकी दूसमनी इससे हो गई है लेकिन हम लोग तो बच किया आ गए है लेकिन हमें सींचैन को बचाना होगा करो मेरा बदिन जल रहा है हाँ चलो चलो वैसे वो लैब यहां से कितनी दूर है जाद नहीं है बस जल्दी ही पहुँच जाएंगे गुली बुली इनके साथ लैब में एंटी डॉट लेने जाने लगते हैं एरे फ्रेंकी भाईया जल्दी जल्दी दड़ो आरे तो मैं यह है और रास्ता यहां से अभी यह लोग भात करी रहे थे कि अचानक लावा गौड आइस गौड पर हमला कर देता है अरे नहीं यह क्या आइस गौड तो लावा गौड के चंगुल में आगया अब क्या होगा आइस गौड का अरे फ्रेंक लीन मुझे बचाओ जब तक यह ल यहां से इन सारी चीजों की सुरवात हुई थी वहां आती ही फ्रेंक लीन एंटी डोट उठाता और सिंचैन को देता है एंटी डोट लेते ही सिंचैन तुनन पी जाता है एंटी डोट के पी थे ही ठोड़ी देर बाद सिंचैन लावा गौड से नॉर्मल हो गया अरे ये छोटा बच्चा कौन है सिंचैन कहा विया अरे मैं ही हूँ सिंचैन और मैं 5 साल का हूँ मुझे सिमना मिल पिल्कुल भी पसंद नहीं इधर ये सब चल रहा था कि अचानक लावा गौड वहाँ वापस आ जाता है अब मेरी तागा दुग नहीं आ चुकी है तुम मेरा कुछ नहीं बिगार सकते लावा गौड तेजी से इनकी तरफ बढ़ने लगा तब ही सिंचैन ने दिमाग लगाया और लावा गौड को धक्का दे दिया अब लावा गौड कभी वापस नहीं आ पाएगा क्योंकि वह जहां से आया था वहीं चला गया अरे अब मैं इतना भी खस नहीं दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो आप इस वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और साथी साथ नोटिफिकेशन आईकन को आल पे सेट कर दीजे ताकि हमारी फ्यूचर में आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक बहुत सके